हरियों मैं संगीता विरासाने में लेपारलेपूर्व मेरा उपासना केंद्र है बांदरा और आज मैं आपको जो अनुभोग अथन करने जा रहे हूं वो मेरे बेटी के बारे में हैं मैं बापु परिवार में 1999 में आई गोवाव रस्यात्रा के बाद में यहां पर बापु कृपा से यहां आने लगी मेरा परिवार भी यहीं पर जुड़ा है हम जो आज अनुभो सुनने जा रहे हैं वो अनुभो करते हुए जो हम परवार को हम जो कुछ महसूस हुआ वो अंबद्निया और उसके आगे ही ये क्या हम जी रहे हैं और कैसे बापु हमको उसमें से जो कुछ कठिन प्रसंग आते हैं महां से उठाते हैं वो मैं कहना चाहती हूं मंजरी मेरी लड़की आर्केडिक्टर के स्टूडेंट है और बापु कृपा से स्री हरी गुरुगराम जो है उसके बाजू में हिरे कॉलेश है महां पे वो पड़ती है 30 दिसेंबर 2013 को वो उसके क्लास के कोई स्टूडेंट के साथ असाइनमेंट के लिए गुजरात में वापी में जाने वाली थी एक दिन की आत्रा थी जाने आने के लिए एक ही दिन में सब करना था तो बहुत भागम भागी थी बहुत जल्दी निकलना था उसके सहले के पिता जी ने गाड़ी बुक की थी ड्राइवर को भी बोलके रखा था जाने का दिन तो तैर हो गया लेकिन दो-तिन दिन पहरे से मेरे मन में जैसे मैंने ड्राइवर नहीं देखा था उसका ड्राइविंग के आय पता नहीं था तो यसे बच्ची को छोड़ना तो यसे मेरे बंद में आ गया कि कुछ डर सा महसुस हुआ तो मैं बापू के सामने जाके खड़ी हुए मैंने बोला बापू लड़की को मेरे घर के सामने खड़ा करो और उसको सुरक्षित उसका प्रवास जो जाना आना है वो होने दो उसके बाद वो सुबह उस दिन चली गई दो बज़े तक उनका काम खतम हुआ वहा का अड़ाई बज़े उनका रेटर्न जर्नी चालू हो गया बीच में उसको नेन लग गई गारी काबूट 120 था और रास्ते पे ज़्यादा ट्राइफिक ने था उसकी सोच थी जल्दी से जल्दी हम बॉम्बे पहुच जाएगे तो उसके साथ जो उसके फ्रेंड्स थे मंजिरी के तो वो ड्राइविंग करने वाले थे उसमें से एक दो तो उनको इसका ड्राइविंग अच्छा ने लगा वो बोलने ही जाने वाले थे कि आप जड़ा स्पीर्ट कम करो उतने में मंजिरी को भी जो नीन लगी थी बापुक रुपा से वो भी जग गई और देखने लगी उसे वक्त सामने उनके सामने जो ट्रक था उन्हें सड़नली बाजू के लेन में वो चला गया और उनके सामने जो आया वो 8 से 9 फिट डेफ्ट का वो खड़ा था और स्लांट था उसके उपर से बहुत वहाँ पे खड़ी या बोलते पत्थर थे बहुत और उस उपर से वो गारी गुजरी इतने जोर से वो नीचे आ रहे थी क्योंकि स्पीड 120 था तो कंट्रोल में आने के लिए बहुत वक्त लगा बहुत आगे जाके वो रुख गई जो स्पीड से वो नीचे जा रहे थी आजो बाजू के लोग देख रहे थे और उन्हें लगा इस गारी में जो उसके वज़े से तीन स्टुट्स के और आ गए तो उसके पाव को थोड़ा सा जो रैट हैंड डोर था उसका हैंडल लग गया कुछ जखम अगरे कुछ नहीं होई थी और फिर उन्होंने बाहर आके देखा सब सिट टूट गई थी कंडिशन गारी के बहुत बेकार थी बहुत लोग ने बच्चों को ओफर दी कि आप हमारे गारी से चलो लेकिन सुरक्षीत था कि दृष्टी से सब लोगों ने डिसाड़ किया गारी चल रही है तो हम इसी गारी से घर पहुँच जाएंगे उस वक्त सब लोग एक साथ बैठे उसी वक्त याकायक सब के घर से फोन आ गया कि आप वापिस से निकले की नहीं क्योंकि ज्यादा रात मत करो सब स्टुडेंट ने मैचुरिटे ऐसी दिखाई उन्होंने कुछ भी हमें बताया नहीं कि क्या हो रहा है उन्हेंने बहुत हम मैं पहले पता चलता तो हम घबरा के और दो गारिया निकाल के महां देखने के लिए जाते वह पॉसिबल भी नहीं था लेकिन मेंटल कंडिशन हमारे सब लोगों के डिस्टब हो जाते थे लेकिन बापो कृपा से लोगों को सब को इतनी शक्ति दी कि उन्होंने सब हैंडल करना मैं ने उसको डेखा ऐसे उपर से तो कुछ दिखने हैं मैंने ड fonction तुझे लगा है कुछ तो निनमा लगा है तो बें तुरंत उसको लेकि डोक्तर के पास गई उन्होंने चेक किया उन्होंने बॉला ऐसा कुछ लगा ज्यादा नहीं है लेकिन थोड़ा जो कुछ है अ यो निकाला तो उतना वह फिलाट मेडा हो गया था आप कमलेन का मैटल का है तो उसकी ये आप आरह थी लेकिन हमारे बच्चे तो सही थे बोल ये कहते हैं मुझे उस्त वक्त तीवरत अघि मुझे मैं ゃो मैंसुस हुए कि एकसिधेन केतना गहरा था और उसमें जो इंस्ट्रुमेंट रखे थे प्लास्टिक के थे सेट्स के वार अगर अगर सब तूट गए थे यह घताना के बारे कि कुछ दिनों पहले ही मैंनों पहले ही एक ऐसी जोर से उसके पास से गारी गई कि दो इंच नाक के आगे दो इंच से वो गारी गुजर गई अगर इसका एक पैर भी आगे रहता था तो क्या होता था हम बोलने सकते बापुक रुपा से वो जहां खड़ी ती वैसे स्थेर थी उसको कुछ नहीं हुआ लेकिन इन दोनों घट ना बताई तो उन्होंने बोला दत्य बपा की रुपा से बच्ची को कुछ हुआ नहीं है तो आप अभी जुई नगर को जाके दत्याक कीजे और फिर उनकी उन्होंने कहा वैसे हमने दत्याक किया और बस हम सुख में हैं अब इसे दोरान मुझे और एक आनुभव यादा है वह मैं आपको बोलना चाहती हूं कि हमारे सब घर में पादू का पूजन होता है इसे मेरे घर में भी पादू का पूजन था बापू घर में थे और उसी वक्त मेरे अजबन को दिमाख में आया कि एक सीड़ी लेगाएंगे बापू भीटी ची ओध मला लागली मजह अगर आप दूर है तो जो महसुस होता है कि कैसे हम मेले बापू को वो जो लगता है अंदर वो सब कहना जो है वो यह गीत में है तो हमें मालूम था हमने सेड़ी तो रखी है जहां सिली की जगह है हम डूण रहे थे लेकिन बिल्कुल सेड़ी मिलने रहे थे आधा गंटा इसमें चला गया उसके बाद हमें रियालाइज हूआ हम इतने पागल है सामने मेरा बापू बैठा है और हम बोल रहे है बापू को मिलने के लिए प्रखी है यह गाना लगाना चाहते थे अब बापू क्या करेंगे बापू तो सिखाएंगे अरे में सामने हूँ तो क्या लगा रहा है और फिर हमारे दिमाख में जब ये बात आई तो हमने वो सीड़ी लगाने का जो प्रयास था वो छोड़ दिया अच्छे से हमने शांती से हमारा पदुका पुजन हो गया और बाद में दो चार दिन के बाद हमें सीड़ी मिल गई हर्यों से राम अंबत्या